हेलो नमस्कार दोस्तों, बिग बॉस 17 बिग बॉस के घर के अंदर हमने देखा है कि अंकिता और विकी के बीच में कुछ पिछले कुछ दिनों में ऐसा लग रहा है कुछ अनबन से चल रही है, लेकिन ये अनबन ना बहुत ज़्यादा तब बढ़ जाती है जबकि विकी जो कि munara के साथ या फिर मतलब आप कह लें munara, आयशा, ईशा किसी के भी साथ जब बातचीत करता है तो ankitalokhande एकदम से पॉजेसिव हो जाती है। अब यहाँ पे कहना बात बात पे कि विकी तुम वुमेनाइज़र लग रहे हो, तुम ऐसे गलत स्टेटमेंट कैसे दे सकते हो। आई मीन चलिए एक हद तक होता है कि आप टोक रहे हैं किसी को, समझ भी आता है कि चलिए विकी मतलब तू ध्यान रखियो, लड़कियों के साथ जिस तरीके से बात करता है ये करता है, आ, मतलब ध्यान दियो, ऐसा नहीं है कि कहीं गलत ही बात दिख जाए, आ, लेकिन ऐसा तो कुछ गलत नहीं कर रहा है, लेकिन ध्यान रखियो, ठीक है। एक बारी बोलना होता है, आप समझा देते हैं, हो गया। फिर दूसरा दिन आता है, तीसरा दिन आता है, उस बात को लेकर के आप उखड़ना शुरू हो जाते हो, उसी बात को लेकर के आप ये तक कह देते हो कि मैं तेरे साथ नहीं रहूँगी, तलाक तक आप बात कह देते हो। आई I mean mean, ये चल क्या रहा है? अब ये समझ नहीं आता कि अंकिता को इतना ज़्यादा munara का डर है, आयशा का डर है कि ईशा का डर है, मतलब है तो है किसका? ना तो डोरे munara डालती है, ना डोरे आयशा, आयशा डालती है। वो कहीं ना कहीं एक बारी वो कॉमेडी में हाथ पकड़ लिया था आ, आ, बिग बॉस के घर, बिग बॉस की जब 17 की स्टार्टिंग थी, आ, वकील जो थी वो मैं नाम भूल गया, वो घर के अंदर जो आई थी, आ, कहीं ना कहीं उसके बाद मुझे लगा कि अंकिता कहीं ना कहीं एकदम से पॉजेसिव सी हो गई। उसके बाद अंकिता को ये नहीं समझ आ रहा कि मैं कैसे इस चीज़ को हैंडल करूँ। अंकिता को ये भी लग रहा है कि भाई ये कैसे इन सबसे बात कर रहा है। कहीं ना कहीं अंकिता को ये भी पता है कि अंकिता की munara के साथ या किसी और के साथ नहीं बनती है, फिर भी वो उससे बात करता है। तो अंकिता ने डायरेक्ट ना बोलते हुए उसको इस गेम में घुमा दिया कि तू गंदा दिखेगा, तू लड़कियों के साथ ऐसे बात करता है। मतलब अंकिता थोड़ा सा समझो, बार बार जो आप कह रहे हो, हो सकता है आपकी munara के साथ नहीं बनती हो, डायरेक्ट जा कर के बात सॉल्व करो। इस बात को ऐसे क्या घुमाने की ज़रूरत है, मुझे तो यही समझ नहीं आता। तुम्हारे हस्बैंड ने छेड़ा भी नहीं उसको, कुछ गलत भी नहीं किया उसके साथ, ठीक है, तो फिर मतलब ये क्या चल रहा है मेरे को समझ नहीं आ रहा। एक तो हो कि कुछ गलत बातचीत की हो, कुछ गलत जगह में कुछ टच किया हो या कुछ ऐसा किया हो, कुछ भी नहीं। अब ये सब होना, आई I mean mean, एक अनदर लेवल का एक हमें दिखता है कि ये बहुत ऊपर जा रहा है चीज़। वेल, मुझे तो लगता है कहीं ना कहीं इन दोनों की लड़ाई इसी तरीके से आगे बढ़ते जाएगी, और अगर ऐसी आगे बढ़ती गई तो शायद कुछ और भी परिणाम घर के अंदर ही देखने को मिल सकता है। मुझे लगता है दो हफ्ते हैं, जैसे विकी कह रहे थे कि बस भगवान ये दो हफ्ते निकाल दे, उसके बाद सब सॉर्ट हो जाएगा। अब ये दो हफ्ते कैसे निकलेंगे विकी जाने और अंकिता जाने, क्योंकि अंकिता अपने ही दिमाग के अंदर घुस करके रह गई है। मतलब अगर मैं बोलूँ ना, क्योंकि एक ही घर है ना, बाहर आना ना बाहर जाना ना बाहर कुछ दिखना, मतलब जो थॉट्स दिमाग के अंदर चले हैं ना, लिटरली उन्हीं थॉट्स में घुमा करके, उन्हीं थॉट्स में गोल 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 घूम करके अंकिता रह गई है। अंकिता उन थॉट्स से बाहर निकल ही नहीं, नहीं पा रही है। खास करके फैमिली वीक के बाद जब अंकिता को उसकी गलतियाँ बताई गई तो अंकिता ने उसको एक्सेप्ट करने के बजाय एक ईगो में ले लिया कि मैं कैसे गलत हो सकती हूँ और मैं मुझे लोग कैसे ये कह सकते हैं। अंकिता जी, आपको समझना पड़ेगा कि जब आप गलत हो, गलत हो, उसको आप राइट नहीं कर सकते। आप जितना बातों को वरे परे ऊपर नीचे घुमा लें, नहीं होगा। सिंपल सी बात है, कह दो मुझसे गलती हो गई, सुधार करोगी, जेन्युइन तरीके से उस पर सुधार करो, ना कि ये पति को चिढ़ा करके कि हाँ मैं ही गलत हूँ, मैं ही गलत हूँ, तू तो सही है। इससे कुछ नहीं बनने वाला। वेल अगर आपको भी ऐसा लगता है तो कमेंट बॉक्स में लिखें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।